Hello friends, welcome back to foods of fitness. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ tomato ketchup की रेसिपी। तो बिल्कुल मार्केट जैसा, मार्केट से कहीं ज़्यादा सस्ता और बिल्कुल बाजार जैसी कंसिस्टेंसी वाला tomato ketchup आप घर पे बना सकते हो। यहाँ पे आप इस tomato ketchup को देख सकते हो, हमने इसमें कोई आर्टिफिशियल कलर नहीं डाला है और ये एकदम परफेक्ट बना है। तो चलिए इस मज़ेदार tomato ketchup की रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब सबसे पहले tomato ketchup बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो टमाटर लिए हैं। टमाटर आपको इस तरह से पके हुए और एकदम लाल लेना है। अब यहाँ पे मैंने टमाटर को पहले से ही अच्छे से धो के सूखा कर लिया है। टमाटर का ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसे हम इस तरह से हटा देंगे और टमाटर के मीडियम साइज के टुकड़े कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको जो देसी वाले टमाटर आते हैं उसका यूज़ नहीं करना है, उसमें ज़्यादा खट्टापन होता है, उसकी वजह से आपको चीनी भी ज़्यादा इस्तेमाल करनी पड़ती है। तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगी कि आप केचप बनाने के लिए यही टमाटर का यूज़ करें। तो अब हम इस तरह से सारे टमाटर को अच्छे से काट लेंगे। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छे से सारे टमाटर के टुकड़े कर लिए हैं। अब हमें इस टमाटर को बॉईल करना है। टमाटर को उबालने के लिए मैंने यहाँ पे कुकर लिया है। आप कढ़ाई में भी टमाटर को दो से तीन मिनट के लिए उबाल सकते हो। कुकर में ये बहुत ही आसानी से जल्दी से उबल जाते हैं। अब कुकर में मैंने सारे टमाटर को डाल दिया है। अब यूँ कि ये जो tomato ketchup है ये बच्चे ज़्यादा पसंद करते हैं, तो बच्चों की इम्यूनिटी बूस्ट हो और टेस्ट भी tomato ketchup में अच्छा आए, इसके लिए हम इस tomato ketchup में कुछ गरम मसाले डालेंगे। यहाँ पे मैंने इस तरह सा एक सूती कपड़ा लिया है और कपड़े में हम एक टीस्पून जितना जीरा डाल देंगे। साथ में यहाँ पे मैंने एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का लिया है। दो से तीन लौंग डालेंगे और साथ में पाँच से छः काली मिर्च डाल देंगे। और अब हम इसे अच्छे से इस तरह से एक पोटली जैसा बना के इसे हम टमाटो के अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से डालने से हमारे जो टमाटर है इसका रंग बिल्कुल ख़राब नहीं होता है और मसाले की फ्लेवर भी बहुत अच्छी आ जाती है। तो आप देख सकते हो मैंने इस तरह से एक पोटली बना ली है। इसे हम इस तरह से बीच में रख देंगे और इस टमाटर को सही से उबालने के लिए सिर्फ दो टेबलस्पून जितना ही पानी डालेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम गैस पे इस टमाटर को तीन विसल कर लेंगे। यहाँ पे अगर आप ज़्यादा पानी डालोगे तो टमाटर जो है उसका केचप बनने में ज़्यादा समय लग जाएगा। यहाँ पे तीन विसल हो गए हैं। अब हम कुकर का प्रेशर ख़त्म होने देंगे और जैसे ही कुकर का प्रेशर ख़त्म होता है हम इस तरह से कुकर का ढक्कन खोल देंगे और ये जो मसाले वाली पोटली डाली है हमने इसे इस तरह से निकाल के अच्छे से निचोड़ लेंगे ताकि जो टम-, आ, मसाले की फ्लेवर है वो अच्छे से टमाटर के साथ मिक्स हो जाएगी। और अब इसमें जो मसाला बचता है इसे आप कोई भी सब्जी में यूज़ कर सकते हो।
तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अच्छे से मसाले की पोटली को स्क्वीज करके सारा मसाले का कस निकाल दिया है। अब इस टमाटर को पाँच से दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। टमाटर ठंडा हो जाए, उसके बाद हम इसकी प्योरी बनाएँगे। तो अब यहाँ पे 10 मिनट जितना वक्त हो गया है और हमारे जो टमाटर है ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आ गए हैं। तो अब हम इस टमाटर को मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसे अच्छे से प्योरी बना लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अच्छे से प्यूरी को बना लिया है। अब हम इस टोमेटो प्यूरी को अच्छे से छान लेंगे। टोमेटो प्यूरी को अच्छे से छानने से फ़ायदा ये होगा कि टमाटर के जो भी रेसे या फिर बीज है वो एकदम आसानी से अलग हो जाएँगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अच्छे से सारी प्यूरी को छान लिया है और रेसे और बीज का भाग अलग हो गया है। तो अब हमारे पास बहुत ही अच्छी स्मूथ प्यूरी बनके बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इस प्यूरी में से केचप बनाएँगे। केचप बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई को हल्का सा गर्म कर लिया है और गरम कढ़ाई में हम टोमेटो की प्यूरी डाल देंगे। और सबसे पहले हम इस प्यूरी को चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम गैस पे पकाएँगे ताकि टमाटर के अंदर जो भी पानी का भाग है वो आसानी से अलग हो जाए। इस तरह से Tomato Ketchup बनाने से केचप बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। पाँच मिनट इस तरह से पकाने के बाद अब आप देख सकते हो टोमेटो की प्यूरी जो है उसकी थोड़ी सी वो कम हो गई है, उसमें से सारा पानी का भाग अलग हो गया है। और अब हमें इसमें इमली का पानी डालना है। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा इमली का टुकड़ा लिया था, उसे थोड़ी देर के लिए पानी में भिगो दिया और उसके बाद 10-15 मिनट बाद मैंने इसमें से सारा पानी और पल्प को अच्छे से निकाल लिया था। तो उस इमली के पल्प को हम इसमें डालेंगे। Tomato Ketchup में इमली के पल्प का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो आप इसे मैं सजेस्ट करूँगी कि ज़रूर डालें। और अब हमें यहाँ पे चीनी डालनी है। मैंने यहाँ पे एक कप जितनी चीनी ली है, तो चीनी को हम इस स्टेज पे इस तरह से डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। और अब हमें इस केचप को केचप को 15 से 20 मिनट तक पकाना है। तो पहले हम 5 से 10 मिनट के लिए पकाएँगे। मीडियम गैस पे इस तरह से थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और उसका जो पानी बन, बने वो भी अच्छे से ख़त्म हो जाए। तब तक हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पे आप 10 मिनट हो गए हैं और देख सकते हो Tomato Ketchup की कंसिस्टेंसी गाढ़ी हो गई है। तो अब हम इस Tomato Ketchup को चेक करेंगे। Tomato Ketchup को चेक करने का बहुत ही सिंपल तरीका है कि Tomato Ketchup को आप इस तरह से कोई प्लेट में डाल दीजिए और इसे इस तरह से प्लेट को हल्का सा ठंडा हो जाए केचप, उसके बाद इस तरह से थोड़ी सी प्लेट को कीजिए। तो आप देख सकते हो केचप और केचप के अंदर जो भी अभी पानी है वो इस तरह से नीचे गिर रहे हैं। Tomato Ketchup की कंसिस्टेंसी अभी भी पतली है, हमें ऐसा केचप बिल्कुल नहीं चाहिए। तो अभी हम और 10 मिनट के लिए इस केचप को इस तरह से चलाते रहेंगे और पकाएंगे।
तो यहाँ पे वापस 10 मिनट हो गए हैं और केचप को हम चेक कर लेंगे। आप देख सकते हो केचप की थिकनेस अच्छी आ गई है और कलर भी पहले से गाढ़ा हो गया है। तो इस तरह से वापस हम प्लेट में थोड़ा सा केचप डालेंगे और आप देख सकते हो हमारा जो केचप है वो बिल्कुल फैल नहीं रहा है और धीरे धीरे करके नीचे आ रहा है। केचप में से पानी भी बिल्कुल अलग नहीं हो रहा है। आप देख सकते हो पहले वाला केचप और ये केचप दोनों के कलर में और कंसिस्टेंसी में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क आ गया है। तो इस स्टेज पे हमारा जो केचप है वो बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून जितना नमक लिया है। इसी के साथ एक टीस्पून जितना आ, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च लिया है और साथ में तीन टेबलस्पून जितना वाइट सिरका यानी कि Vinegar डालेंगे। Vinegar डालने से tomato ketchup का टेस्ट तो अच्छा आता ही है, लेकिन Vinegar जो है वो हमारे केचप में प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। और यहाँ पे आपको नमक जब आपका केचप बन जाए उसके बाद ही डालना है, ताकि टोमेटो में से पानी बहुत ही कम अलग हो और फ्लेवर tomato ketchup का बहुत अच्छा आए। तो अब मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है और आप देख सकते हो हमारा बहुत ही बढ़िया tomato ketchup बिल्कुल तैयार है। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस tomato ketchup को ठंडा होने के लिए ऐसे ही रख देंगे। थोड़ी थोड़ी देर में आप इसमें इस तरह से चम्मच चलाते रहिए। तो अब यहाँ पे आधा घंटा जितना वक्त हो गया है और हमारा जो tomato ketchup है वो अच्छे से रूम टेम्परेचर पे आ गया है। अब आपको अगर ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में tomato ketchup बना रहे हो तो आप इसमें प्रिजर्वेटिव डाल सकते हो। हमने यहाँ पे जो क्वांटिटी बनाई है, इस क्वांटिटी में आप इस tomato ketchup को एक महीने के लिए कांच की बॉटल में फ्रिज में रखोगे तो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। लेकिन अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी बना रहे हो तो मार्केट में इस तरह का प्रिजर्वेटिव मिलता है। इसमें आ, सारी डिटेल दी गई होती है तो आप उसमें से जितना भी केचप बना रहे हो उसके हिसाब से प्रिजर्वेटिव मिक्स कर सकते हो। प्रिजर्वेटिव आपको tomato ketchup कंप्लीट ठंडा हो जाए उसके बाद ही मिलाना है। यहाँ पे मैं प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने Vinegar डाला है और ये जो tomato ketchup है ये एक महीने में आराम से ख़त्म हो जाएगा और एक महीने में तक इस tomato ketchup में कुछ नहीं होगा। इसे आप कांच की बोतल में भर के फ्रीज में स्टोर कर लीजिए। तो आप देख सकते हो सही गाढ़ापन और अच्छा कलर आया है और टेस्ट में तो बहुत ही अच्छा बना है। तो आप इस tomato ketchup की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपके एक्सपीरियंस मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।